हमीरपुर जिला में इंडोर और आउटडोर में आयोजित होने वाले कार्यक्रमों पर अब पुलिस पैनी नजर रखेगी। पुलिस अधीक्षक हमीरपुर डॉक्टर आकृति शर्मा ने सभी पुलिस थाना प्रभारियों को आदेश जारी कर क्षेत्र में आयोजित किए जा रहे कार्यक्रमों पर कोविड प्रोटोकॉल का पालन सुनिश्चित करवाने को कहा है। साथ ही मिनी माइक्रो कंटेनमेंट जोन में प्रशासनिक आदेशों की अनुपालना सुनिश्चित करने के भी निर्देश जारी किए गए हैं ताकि कोरोना हॉटस्पॉट बनी जगह पर संक्रमण के फैलाव में कमी लाई जा सके। जिला में सार्वजनिक स्थानों पर पुलिस की गश्त बढ़ाने के लिए भी जिला पुलिस ने रणनीति तैयार कर ली है, जिसके तहत अब सार्वजनिक स्थानों पर मास्क न पहनने वालों के चालान भी किए जाएँगे। हमीरपुर जिला में कोरोना के बढ़ते मामलों के बाद प्रशासनिक आदेशों के मुताबिक सभी प्रकार के सामाजिक और धार्मिक आयोजनों की भीड़ पर पूर्णतः प्रतिबंध रहेगा। एकेडमिक, खेल, मनोरंजन, सांस्कृतिक और राजनीतिक आयोजनों तथा विवाह और अंतिम संस्कार के लिए 50 प्रतिशत क्षमता के साथ ही अनुमति मिलेगी। इंडोर आयोजनों में 50 प्रतिशत क्षमता के साथ अधिकतम 100 लोग, खुले स्थानों में भी 50 प्रतिशत क्षमता एवं अधिकतम 300 लोगों की अनुमति होगी। ऐसे में जिला पुलिस अब गाइडलाइन की अनुपालना को लेकर जिला में कार्यक्रमों में दबिश भी देगी। आपको बता दें कि आयोजकों को पूर्व में ही कार्यक्रमों की सूचना एसडीएम कार्यालय में देनी होगी। एसडीएम कोविड परिस्थितियों के अनुसार आयोजकों को अतिरिक्त शर्तों के साथ अनुमति दे सकते हैं। आयोजन की अनुमति के साथ ही पुलिस को भी इसकी सूचना प्रशासन के माध्यम से मिल जाएगी। इसके बाद पुलिस इन सभी आयोजनों में कोविड 19 अनुरूप व्यवहार और सुरक्षा प्रोटोकॉल के सख्ती से अनुपालना सुनिश्चित करेगी। जिला में सभी स्थानों पर धार्मिक स्थलों एवं पूजा स्थलों पर लंगर, सामुदायिक रसोई और धाम में पूर्णतः प्रतिबंध रहेगा। पुलिस अधीक्षक हमीरपुर डॉक्टर आकृति शर्मा का कहना है कि सरकार की तरफ से जारी गाइडलाइंस की अनुपालना सुनिश्चित की जाएगी। इंडोर और आउटडोर में आयोजित होने वाले कार्यक्रम में पूरी तरह से नियमों का पालन भी सुनिश्चित किया जाएगा।
जो लेटेस्ट हमारे पास गाइडलाइंस आई हैं प्रदेश सरकार की, जिसमें कि आप सब जानते हैं नाइट कर्फ्यू का भी उसमें डायरेक्शन है। उसके अलावा बहुत जगह जो भीड़ इकट्ठी हो जाती है, जो इंडोर है और जो आउटडोर है, उसमें जो लिमिट दी गई है, तो इसी संदर्भ में जो जिला पुलिस हमीरपुर है, अभी बहुत जगह पूरे डिस्ट्रिक्ट में जगह जगह पर नाइट नाकाज लगाए जा रहे हैं नाइट कर्फ्यू को एनफोर्स करने के लिए। उसके अलावा जो लोग मास्क नहीं पहनते हैं उनका जो चालान करने का जो पुलिस के पास एक प्रावधान है, वो अब उस पर हम और सख्ती से काम करेंगे ताकि लोग जो हैं वो मास्क पहने और कोविड नाइन्टीन जो है उसको रोकने से, उसे फैलने से रोका जाए। इसके साथ ही साथ जहाँ जहाँ पर भी मिनी माइक्रो कंटेनमेंट जोन्स बनाए गए हैं, अगर उस कंटेनमेंट जोन से यदि कोई व्यक्ति बाहर आता है या जो भी दिशा निर्देश वहाँ के मजिस्ट्रेट द्वारा जारी किए गए हैं उसको वो तोड़ता है, तो ऐसे में फिर से पुलिस द्वारा जो है कार्रवाई की जाएगी। उसके अलावा जो डायरेक्टिव्स आए हैं जिसमें कि फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा जो है कैपेसिटी नहीं हो सकती, इंडोर में सौ से ज़्यादा लोग नहीं हो सकते, आउटडोर में तीन सौ से ज़्यादा लोग एट ए टाइम नहीं हो सकते। तो जगह जगह पर जो हमारे पुलिस थाने का स्टाफ है, पुलिस चौकियों का स्टाफ है, वो जाएगा और कहीं पर भी अगर इन दिशा निर्देशों की अवहेलना होगी तो पुलिस द्वारा कार्रवाई की जाएगी।